नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में संपूर्ण लॉकडाउन लगाने पर सीएम हेमंत ने कहा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा कि कोरोना वायरस संक्रमण को नियंत्रित करने की दिशा में सरकार तेजी से आगे बढ़ रही है, लेकिन वर्तमान हालात को देखते हुए कोरोना की चैन को तोड़ना जरूरी है ताकि संक्रमण के फैलाव को रोका जा सके। इस सिलसिले में कड़े कदम उठाने पर झारखंड सरकार विचार कर रही है। मुख्यमंत्री ने कहा कि कोरोना महामारी के इस दौर में देश और मानव हित में झारखंड अपनी जरूरतों के साथ अन्य राज्यों की जरूरतों को भी पूरा करने का प्रयास कर रहा है। झारखंड देश को बड़े पैमाने पर लगभग 600 टन ऑक्सीजन की आपूर्ति कर रहा है। कोरोना से जंग में आवश्यक संसाधनों की कमी किसी राज्य को नहीं होने दी जाएगी। मौसम विभाग के अनुसार झारखंड में आज मौसम करवट ले सकता है। बता दें, मौसम वैज्ञानिक विभाग के अपने पूर्वानुमान में बताया गया है कि बोकारो, धनबाद, रामगढ़, रांची, पाकुड़, देवघर, दुमका, गोड्डा, जामताड़ा और साहिबगंज में हल्के मेघगर्ज और वज्रपात के साथ हल्की बारिश हो सकती है। मौसम विभाग ने इस बात को लेकर येलो अलर्ट जारी किया है। ईद पर झारखंड के उर्दू शिक्षकों को खुशखबरी। झारखंड के उर्दू शिक्षकों को ईद पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने बड़ी खुशखबरी दी है। ईद के तौर पर उर्दू शिक्षकों के वेतन के लिए इक्कीस करोड़ रुपए सरकार ने जारी कर दिए हैं। प्राथमिक शिक्षा निदेशालय ने प्राथमिक स्कूलों में कार्यरत उर्दू शिक्षकों के वेतन के लिए सोमवार को इक्कीस करोड़ इकतीस लाख सतासी हज़ार तीन सौ रुपये विभिन्न जिलों को जारी कर दिए। अखिल भारतीय प्राथमिक शिक्षक संघ के अध्यक्ष वीरेंद्र चौबे, महासचिव राममूर्ति ठाकुर और मुख्य प्रवक्ता नसीब अहमद ने इसे लेकर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन तथा प्राथमिक शिक्षा निदेशक भुवनेश्वर प्रताप सिंह के प्रति आभार प्रकट किया है। पचास बेड वाले प्राइवेट अस्पतालों को लगाना होगा ऑक्सीजन प्लांट। झारखंड में पचास या इससे अधिक बेड वाले निजी अस्पतालों को प्रेशर स्विंग ऑक्सीजन प्लांट लगाना होगा। विकास आयुक्त सह स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने सभी उपायुक्तों को इस बाबत निजी अस्पतालों के प्रबंधन को निर्देश देने को कहा है। अपर मुख्य सचिव ने कहा है कि वर्तमान में अधिसंख्य निजी अस्पताल ऑक्सीजन के लिए सिलेंडर पर निर्भर हैं। ऐसे में रिफिलिंग या ट्रांसपोर्टेशन में किसी तरह की बाधा आने पर ऑक्सीजन की कमी की समस्या उत्पन्न हो सकती है। झारखंड में शादी विवाह पर रोक, आज सरकार की नई गाइडलाइन। झारखंड में लॉकडाउन बढ़ाने के मुद्दे पर बुधवार को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन सीनियर अधिकारियों के साथ उच्च स्तरीय समीक्षा की बैठक करेंगे। बता दें, सूचना मिल रही है कि कोरोना वायरस के संक्रमण को देखते हुए शादी विवाह के आयोजन पर पूर्ण प्रतिबंध लगाया जा सकता है। पहले से चली आ रही पाबंदियों पूरी सख्ती के साथ आगे भी जारी रखने की उम्मीद है। इससे पहले झारखंड में तीन बार लॉकडाउन लगाया जा चुका है। तीन सौ एक्स आर्मी मैन देंगे सेवा। मुख्यमंत्री ने कहा कि सैनिक कल्याण बोर्ड के द्वारा उन्हें बताया गया कि कोविड नाइन्टीन से निपटने की दिशा में वे सरकार को हर संभव मदद को तैयार हैं। इस सिलसिले में तीन सौ ex army man corona warriors के रूप में अपनी सेवा देंगे। उन्होंने यह भी कहा कि इस महामारी ने पूरे देश में स्वास्थ्य से जुड़े इंफ्रास्ट्रक्चर की जरूरतों को अवगत करा दिया है। उन्होंने कहा कि अस्पतालों में चिकित्सकों, नर्सों, पैरामेडिकल कर्मी और अन्य मैन पावर की कमी से सरकार अवगत है।
राज्य में अब दस हज़ार से अधिक ऑक्सीजन युक्त बेड। मुख्यमंत्री ने कहा कि शुरुआती दिनों में राज्य में मात्र कुछ सौ ऑक्सीजन युक्त बेड थे, लेकिन आज इसकी संख्या बढ़कर दस हज़ार से ज़्यादा हो चुकी है। बेडों की संख्या निरंतर बढ़ रही है। इसके अलावा आईसीयू बेड तथा वेंटिलेटर्स की संख्या में भी इजाफा हुआ है। मुख्यमंत्री ने कहा कि वेंटिलेटर इंस्टॉल करने के लिए दक्ष तकनीशियन की जरूरत है, लेकिन इनकी संख्या कम है। इस वजह से कई अस्पतालों में वेंटिलेटर्स को इंस्टॉल नहीं किया जा सकता है। सरकार इस दिशा में भी गंभीरता से विचार कर रही है। उन्होंने यह भी कहा कि लोग वेंटिलेटर तक नहीं पहुंचे, इससे पहले ही वे स्वस्थ होकर अपने घर चले जाएं, यह सरकार की विशेष प्राथमिकता है। झारखंड में पॉजिटिविटी रेट घटी। झारखंड में कोरोना वायरस के साप्ताहिक संक्रमण दर में कमी आई है। राज्य में 26 अप्रैल से लेकर 2 मई के बीच यह दर पंद्रह पॉइंट आठ पाँच फीसद थी, अर्थात प्रत्येक 100 लोगों की जांच में लगभग 16 लोग संक्रमित मिल रहे थे। तीन से नौ मई के बीच यह दर घटकर बारह दशमलव जीरो नौ हो गई है। इस बीच प्रत्येक 100 लोगों की जांच में 12 ही संक्रमित मिले। बता दें, विभिन्न जिलों की बात करें, पश्चिमी सिंहभूम, गिरिडीह तथा पाकुड़ को छोड़कर सभी जिलों में दर में कमी दर्ज की गई है। पश्चिमी सिंहभूम में चार फीसद तो गिरिडीह व पाकुड़ में आंशिक वृद्धि हुई है। हालांकि पंद्रह जिले ऐसे हैं जहां अभी भी संक्रमण दर दस फीसद से अधिक है। 25 मई तक सभी कर्मचारियों के लंबित वेतन का करे भुगतान। झारखंड सरकार ने तमाम विभागों में कुछ कर्मियों को महीने दो महीने से वेतन नहीं मिल पाने की सूचनाओं को गंभीरता से लिया है। इस संदर्भ में मुख्य सचिव सुखदेव सिंह ने सभी विभागीय प्रमुखों को पीत पत्र के माध्यम से कहा है कि संक्रमण के इस दौर में किसी को भी वेतन से वंचित नहीं रखा जाए। उन्होंने 25 मई तक सभी को बकाया वेतन का भुगतान करने के निर्देश के साथ ही इसके लिए आवश्यक कार्रवाइयों को पूरा करने को भी कहा है। झारखंड में तैंतालीस सौ पैंसठ नए केस मिले हैं। झारखंड में 103 मरीज की मौत हुई है। झारखंड में कुल मौत की संख्या चार हज़ार पचासी है। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या चौवन हज़ार पाँच सौ तैंतीस है। भारत में तीन लाख अड़तालीस हज़ार तीन सौ नवासी नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या दो लाख चौवन हज़ार दो सौ पच्चीस है। वहीं भारत में एक्टिव केस की संख्या छत्तीस लाख निन्यानवे हज़ार छः सौ बासठ है। बता दें, भारत में तीन लाख पचपन हज़ार दो सौ सत्तावन मरीज स्वस्थ हुए हैं। वहीं झारखंड में भी छिहत्तर सौ इकतीस मरीज स्वस्थ हुए हैं। झारखंड में मिले तैंतालीस सौ पैंसठ नए केस इस प्रकार हैं। बोकारो दो सौ चौरानवे, चतरा पैंतालीस, देवघर एक सौ तैंतीस, धनबाद एक सौ चौरासी, दुमका सैंतीस, पूर्वी सिंहभूम पाँच सौ तीस, गढ़वा उनहत्तर, गिरिडीह एक सौ तैंतीस, गोड्डा छियासठ, गुमला एक सौ इक्यासी, हजारीबाग तीन सौ बानवे, जामताड़ा तिरासी, खूंटी एक सौ बाईस, कोडरमा एक सौ इक्कीस, लातेहार सतासी, लोहरदगा एक सौ अठारह, पाकुड़ दो सौ पैंतीस, पलामू तीन सौ चौरासी, रामगढ़ एक सौ बहत्तर, रांची पाँच सौ तिरासी, साहेबगंज इकतीस, सरायकेला उनसठ, सिमडेगा उनासी, पश्चिमी सिंहभूम से दो सौ सत्ताईस मरीज मिले हैं।
झारखंड में छिहत्तर सौ इकतीस मरीज स्वस्थ हुए हैं, जो बोकारो से पाँच सौ बावन, चतरा अड़तालीस, देवघर एक सौ उनतीस, धनबाद एक सौ चौवालीस, दुमका एक सौ इकहत्तर, पूर्वी सिंहभूम आठ सौ पैंसठ, गढ़वा अंठावन, गिरिडीह एक सौ अड़सठ, गोड्डा बहत्तर, गुमला एक सौ तीन, हजारीबाग पाँच सौ इकतीस, जामताड़ा एक सौ पचपन, खूंटी एक सौ नवासी, कोडरमा चार सौ नौ, लातेहार पाँच सौ नौ, लोहरदगा एक सौ तैंतालीस, पाकुड़ एक सौ सोलह, पलामू दो सौ संतानवे, रामगढ़ दो सौ अड़तालीस, रांची इक्कीस सौ उनहत्तर, साहेबगंज चौंतीस, सरायकेला छिहत्तर, सिमडेगा एक सौ तीन, पश्चिमी सिंहभूम से दो सौ बयालीस मरीज स्वस्थ हुए हैं। झारखंड में सभी को देंगे मुफ्त वैक्सीन, मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री hemant Soren ने कहा है कि राज्य में कोविड टेस्टिंग और कोरोना संक्रमण से मुक्त होने वाले लोगों की संख्या लगातार बढ़ रही है। पिछले दस दिनों में संक्रमण दर में भी कमी आई है। आईसीयू, ऑक्सीजन युक्त बेड, जनरल बेड की संख्या में भी पिछले एक माह काफ़ी बढ़ोतरी की गई है। अमृत वाहिनी ऐप एवं अस्पताल सर्किट के कारण अब सभी तरह के बेड समय पर मिलने से सबको राहत मिली है। ऑक्सीजन एवं अन्य जरूरी दवाइयों की कालाबाजारी पर रोक लगाते हुए उन्होंने और सुगमता से आम जन तक कैसे पहुंचाया जाए, इस पर हम लगातार कार्य कर रहे हैं। कोरोना राहत किट के जरिए हर जरूरतमंद तक हम दवाइयां समय पर पहुंचाने का भरसक प्रयास कर रहे हैं। झारखंड में 14 मई से 18 प्लस को वैक्सीन। झारखंड में 18 प्लस के उम्र वाले के लिए 14 मई से कोरोना वायरस की वैक्सीन उपलब्ध हो जाएगी। मुख्यमंत्री ने इसकी घोषणा कर दी है। साथ ही उन्होंने कहा है कि सभी को वैक्सीन मुफ्त में दी जाएगी। कोरोना के संक्रमण से बचाव के लिए वैक्सीन लेना अनिवार्य है। अभी देश में कोविशील्ड और कोवैक्सीन नाम के दो टीके उपलब्ध हैं। कोई भी व्यक्ति इनमें से कोई भी टीका उपलब्धता के आधार पर लगवा सकता है। बता दें, कोरोना वायरस से सुरक्षित रहने के लिए शरीर में इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए दोनों टीके में से किसी एक का दो डोज लेना अनिवार्य है। झारखंड में तेजी से बढ़ रही ब्लैक फंगस मरीज की संख्या। कोरोना के बढ़ते मामलों के बीच ब्लैक फंगस का खतरा मंडराने लगा है। बता दें, रिम्स में मंगलवार को ब्लैक फंगस के दो नए मरीज मिले हैं। दोनों मरीज रिम्स के न्यू ट्रामा सेंटर में भर्ती हैं। दोनों मरीजों में फंगस का प्रसार कहां तक हुआ है, इसका पता लगाने के लिए एमआरआई और सीटी स्कैन कराया गया है। रिपोर्ट आने के बाद आगे क्या करना है इसका पता चलेगा, पर फिलहाल दवा दिया जा रहा है। बता दें, एक मरीज अभी भी संक्रमित है जबकि एक ठीक हो चुका है। छात्रवृत्ति के लिए स्कूलों को पंद्रह तक करना होगा आवेदन। सरकारी विद्यालयों में कक्षा एक से बारहवीं तक के उन सामान्य वर्ग के विद्यार्थियों को मुख्यमंत्री छात्रवृत्ति प्रदान की जाएगी जिन्हें किसी भी माध्यम से कोई छात्रवृत्ति नहीं मिल रही है। इसके लिए स्कूलों को निर्देश दिया गया है कि वे पंद्रह मई तक छात्रों की सूची अपने प्रखंड स्तरीय कार्यालय में जमा करा दे। दो दिन पहले रांची जिला शिक्षा पदाधिकारी और जिला शिक्षा अधीक्षक की अध्यक्षता में इस संबंध में आयोजित ऑनलाइन बैठक में प्राचार्यों को निर्देश दिया गया।
मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा कि कोरोना की पहली लहर से हम सकारात्मक तरीके से निपटने में कामयाब रहे, दूसरी लहर से हम मुकाबला कर रहे हैं और अब तीसरी लहर के आने का भी खतरा मंडरा रहा है। ऐसे में अब इतना समय नहीं है कि कोरोना से जुड़े मुद्दे को नज़रअंदाज करें। कोरोना को कैसे नियंत्रित किया जाए और संक्रमितों को समुचित व बेहतर स्वास्थ्य सुविधा दी जाए, इसे लेकर राज्य सरकार पूरी ताकत के साथ काम कर रही है।